SUBSCRIBE कीजिए Technical Support channel को और बेल आइकॉन को दबाइए लेटेस्ट Technology videos सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका Technical Support channel में। दोस्तों, अगर आप ड्राइविंग कर रहे होते हो या कुछ जरूरी काम कर रहे होते हो और ऐसे में अगर आपके मोबाइल पर किसी का कॉल आता है या मैसेज आता है तो आपको मोबाइल की स्क्रीन पर जाकर देखना पड़ता है कि किसका कॉल है या किसका मैसेज है। काश ऐसा हो जाए कि आपको मोबाइल के स्क्रीन पर जाकर देखना ही ना पड़े और खुद मोबाइल ही बता दे कि आने वाली कॉल किसकी है या मैसेज किसका है, या पढ़कर भी बता दे। अब आप सोच रहे होंगे कि क्या ऐसा हो सकता है। दोस्तों बिल्कुल हो सकता है। बस आपको अपने मोबाइल में एक छोटी सी ऐप इंस्टॉल करनी होगी, फिर आपका मोबाइल ही बता देगा कि आने वाली कॉल किसकी है और आने वाला मैसेज किसका है और पढ़कर भी आपको सुना देगा। दोस्तों एक छोटी सी ऐप की वजह से आपकी बहुत बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। तो दोस्तों इस ऐप के बारे में, इसके जरूरी सेटिंग के बारे में आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। बस आपको एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक देखें, वरना आप इस ऐप के बारे में समझ नहीं पाएंगे और ये ऐप आपके मोबाइल में वर्क नहीं करेगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में प्ले स्टोर ओपन कर लेना है और सर्च बार में टाइप करें caller name announcer. तो आपके सामने ये सारी एप्लीकेशन शो होगी। यहाँ से आपको ये थर्ड नंबर वाला एप्लीकेशन लेना है, caller name announcer pro. यहाँ पर देख लीजिए इस तरह का इसका लोगो है, तो इस पर क्लिक करें। दोस्तों ये प्रो वर्जन है लेकिन बिल्कुल ही फ्री है और छोटा सा एप्लीकेशन है 5.9 MB का। इसके 1 मिलियन डाउनलोड हो चुके हैं और 4.5 की इसकी रेटिंग है। तो इसे अब अपने मोबाइल में इंस्टॉल करने के लिए इंस्टॉल पर क्लिक करें। कुछ ही सेकंड में यह आपके मोबाइल में इंस्टॉल हो जाएगा। अब इसे इंस्टॉल करने के बाद इसे ओपन करें। ओपन करने के बाद यहाँ पर कुछ जरूरी सेटिंग कर लेना है। तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस शो होगा। यहाँ पर आप इसकी स्पीच सिस्टम को टेस्ट कर सकते हैं जो बाय डिफॉल्ट है, तो यहाँ पर क्लिक करें। इसके बाद आप इसकी मैन्युअली सेटिंग भी कर सकते हैं। इसे मैन्युअली सेट करने के लिए कॉल पर क्लिक करें। अब यहाँ पर ऊपर की जो दो सेटिंग है उसे बाय डिफॉल्ट ही रहने दे और नीचे नंबर टाइम्स टू announce, यहाँ पर आपको कॉल आने के बाद कितनी बार अनाउंस होना चाहिए तो यहाँ पर आप इसकी सेटिंग कर सकते हैं, 2 बार, 3 बार, 5 बार। तो यहाँ से इसकी सेटिंग कर लीजिए। ये सेटिंग करने के बाद अब बैक आ जाइए और अब ऑडियो पर क्लिक करें। यहाँ पर ऊपर की जो सेटिंग है यह बाय डिफॉल्ट ही रहने दे। आप चाहे तो वॉल्यूम यहाँ से सेट कर सकते हैं और नीचे इस फंक्शन को अनेबल कर दे। यहाँ पर आप ऑडियो को टेस्ट भी कर सकते हैं।
ये सारी सेटिंग करने के बाद अब बैक आ जाइए और अब SMS पर क्लिक करें। ये सारी सेटिंग को यहाँ पर बाय डिफॉल्ट ही रहने दीजिए और बैक आ जाइए। दोस्तों ये सारी सेटिंग करने के बाद अब हम टेस्ट करके देखते हैं। मैं अपने दूसरे मोबाइल से कॉलिंग करता हूँ
Technical support is calling. Technical support is calling.
तो आप देख रहे हैं कि आने वाली कॉल किसकी है, ये अब मेरा मोबाइल ही बता रहा है।
Technical support is calling.
आप भी अपने Mobile में ये सारी सेटिंग कर लेते हैं तो आपका मोबाइल ही आपको बता देगा कि किसकी Call है और सेम इसी तरह से आपको मैसेज भी बताया जाएगा और पढ़कर भी बताया जाएगा।
Technical support is calling. Technical support is calling.
मैसेज से ज़्यादा कॉलिंग के लिए ये ऐप बहुत अच्छी है और खासकर जब आप ड्राइविंग कर रहे होते हो तब।
तो दोस्तों यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो LIKE और SHARE जरूर करें और ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी हर रोज पाने के लिए हमारे Technical Support चैनल को SUBSCRIBE करें। Thanks for watching. जय हिंद।